Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class ninth English N C E R T supplementary reader का chapter three Iswaran the story teller. The story was narrated to Ganesh by a young man Mahendra by name. तो एक युवा व्यक्ति है महेंद्र जिसके द्वारा ये कहानी सुनाई जा रही है गणेश को। He was a junior supervisor in a firm. तो वो एक जूनियर सुपरवाइज़र है एक फैक्ट्री में, which offered on hire supervisors at various type of construction site, जिसको अलग अलग जगह कंस्ट्रक्शन साइट पर भेजा जाता है as a head office order. जो भी हेड ऑफिस से ऑर्डर मिलता है उसके बेसिस पर उसको जगह जगह भेजा जाता है, चाहे वो फैक्ट्रीज़ हों, ब्रिजेज़ हों, डैम हों या फिर और कुछ। Mahendra job was to keep an eye on the activity at the work site. और महेंद्र का काम है कि वो जो वर्क साइट होती है, कंस्ट्रक्शन साइट होती है, वहाँ पे जो भी काम हो रहा है उस पर नज़र रखे। He had to keep moving from place to place every now and then as ordered by his head office. तो उसके हेड ऑफिस से जो भी आदेश आता है उससे वो अपनी जगह को बदलता रहता है, जहाँ भी उसे भेजा जाता है वहाँ पर वो काम करता है as a supervisor. From a coal mining area to railway bridge construction site. तो चाहे वो कोयले की खदानें हों या फिर रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट, तो जहाँ पर काम खत्म हो जाता है उसे दूसरी जगह भेज दिया जाता है। From there a few months to a chemical plant which was coming up to somewhere. तो कहीं पर केमिकल प्लांट लगने वाले होते हैं, जो रासायनिक कारखाने होते हैं, अगले महीने या कुछ महीनों के बाद, तो उसको वहाँ पे भेज दिया जाता है। इस तरीके से उसकी जगह जो है बदलती रहती है, वो एक जगह पर रह के काम नहीं करता। He was a bachelor, वो कुंवारा है, उसकी शादी नहीं हुई है। His needs were simple and he was able to adjust himself to all kinds of odd condition. और वो जो है उसकी ज़रूरतें तो बहुत थोड़ी सी हैं और अपने आप को वो हर तरह की परिस्थिति में एडजस्ट कर लेता है। Whether it was an ill equipped circuit house और a makeshift canvas tent in the middle of the stone quarry. तो चाहे वो सर्किट हाउस हो जिसमें इल इक्विप्ड हो, यानी ठीक से इक्विपमेंट्स ना हो, या फिर मेक शिफ्ट कैनवास टेंट हो जो कि परमानेंट कैनवास जो कपड़े का टेंट होता है वो हो, जो मिडल में लगा हो स्टोन क्वेरी के पत्थरों की खदानों के बीच में, वो हर तरह से अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। But one asset he had was his cook. लेकिन उसकी एक संपत्ति है, धन संपत्ति समझ लो, कि हमेशा उसके पास उसका रसोईया रहता है जिसका नाम है Iswaran. The cook was quite attach to Mahendra, क्योंकि जो रसोईया है वो काफ़ी ज़्यादा महेंद्र से अटैच है, उसे प्यार भी बहुत करता है। एंड फॉलो हिम अनकम्प्लेनिंगली, बगैर कोई शिकायत करे उसको फॉलो करता है जहाँ पर भी उसकी पोस्टिंग कर दी जाती है। He cooked for Mahendra, washed his clothes and chatted away with his master at night. तो वो महेंद्र के लिए खाना पकाता है, इतना ही नहीं उसके लिए कपड़े भी धोता है और रात को अपने मालिक के साथ बातें भी करता है। He could weave out endless story.
Iswaran जो है वो एंडलेस स्टोरीज वीव, मतलब कोई भी कहानी बुन लेता है और बहुत अच्छे से। And anecdotes on the varied subject, छोटी छोटी कहानियाँ, एनेक्डोट्स होती हैं छोटी छोटी कहानियाँ, और उन छोटी कहानियों को वो रियल पर्सन पे जो आधारित होती हैं, वेरिएड सब्जेक्ट, अलग अलग सब्जेक्ट्स पे वो बुन लेता है। Iswaran also had an amazing capacity to produce vegetables. Iswaran के पास एक और भी कैपेसिटी है, बहुत अद्भुत योग्यता है कि वो सब्जियां उगा लेता है। एंड कुकिंग इंग्रेडिएंट्स, जितने भी खाना पकाने के लिए सामग्री ज़रूरत होती है वो कहीं से भी ले आता है। सीमिंगली आउट ऑफ नोवेयर, चाहे दूर दूर तक कुछ भी नज़र ना आए, in the middle of the desolate landscape. Desolate landscape का मतलब होता है सुनसान इलाका, जहाँ कोई दुकान नहीं दिखाई पड़ती है मीलों तक, फिर भी वो इन सब चीज़ों का अरेंजमेंट कर लेता है। He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at the zinc sheet shelter at the new workplace. हम लोग कहीं भी नए जगह पर पहुंचते हैं तो वो बहुत अद्भुत उसके हाथों में जादू है और वो बहुत स्वादिष्ट खाना बना लेता है ताज़ी सब्जियों के साथ लगभग एक घंटे के अंदर। और कहाँ से वो सब चीज़ें लाता है ये तो मुझे भी नहीं पता। Mahendra would be up early in the morning, leave for work after breakfast. तो महेंद्र जो है सुबह सुबह उठ जाता है, काम के लिए निकलता है आ, सुबह का नाश्ता करने के बाद, और अपने साथ कुछ लंच भी पैक करके ले जाता है जो उसको ईश्वरन देता है। Meanwhile Iswaran would tidy the shed. फिर वो जहाँ रहते हैं वो जगह को ईश्वरन साफ करता है, कपड़े धोता है, and have a leisurely bath, और वो फिर आराम से नहाता है, बहुत आराम से। लेजरली मीन्स होता है आराम से नहाना। Pouring several buckets of water over his head, और कई सारी बाल्टियों भर के पानी उसे चाहिए होता है और वो अपने सर से डालता है, और बीच बीच में वो अपने मन में कुछ प्रेयर, प्रार्थनाएं भी करता रहता है। It would be lunch time by then. उसके बाद वो दोपहर का भोजन करता है। After eating he would read for a while before dozing off. Dozing off मतलब झपकी लेना। तो खाना खाने के बाद और जब वो थोड़ी देर पढ़ाई पढ़ लेता है कोई किताबें, फिर वो सोता है। The book was usually some popular Tamil thriller running of hundreds of pages. एक किताब जिसमें सौ से अधिक पेजेस होते हैं और वो तमिल पॉपुलर होती है, काफ़ी तमिल में पढ़ता है वो किताबों को। Its imaginative description and narrative flourish would hold Iswaran in thrall. तो उस किताब में जो काल्पनिक विवरण दिया होता है, कोई भी कहानी दी होती है, उसको वो काफ़ी ध्यान से पढ़ता है और ईश्वरन उसको बहुत पसंद करता है। थ्रेल का मतलब होता है कोई दास होना या उसका सर्वेंट, मतलब उसकी बिल्कुल अधीन हो जाना, गुलाम हो जाना। तो ईश्वरन उनके गुलाम की तरह पढ़ता है, मतलब बहुत ध्यान से पढ़ता है। His own description were greatly influenced by the Tamil author that he read. और उसका खुद का विवरण जो है, खुद का जो वर्णन है, वो भी काफ़ी असर डालता है तमिल ऑथर्स को जिनको वो पढ़ता है, उन, उनके ज़रिए उन कहानियों को वो पढ़ता है और अपनी तरीके से ही कहता है। When he was narrative even the smallest of the incident, he would try to work in suspense and a surprise ending into the account. जब वो खुद से कोई कहानी सुनाता है या छोटा सा कोई इंसिडेंट वाक्य बताता है तो वो कोशिश करता है कि उस पर वो सस्पेंस और सरप्राइज एंड करे, मतलब काफ़ी ऐसे सुनाए कि वो छोटी सी साधारण सी कहानी भी बहुत दिलचस्प बन जाए। For example, instead of saying that he had come across the uprooted tree on the highway, he would say, अगर एग्जाम्पल के तौर पे लें, एक उदाहरण दिया हुआ है कि अगर उसे ये बताना हो कि हाईवे पे वो आ रहा था और वहाँ पर एक पेड़ जो है वो उखड़ा हुआ पड़ा था, तो वो उसके बजाय क्या बताएगा, वो अपनी आईब्रोज को आर्क यानी बिल्कुल भौं को चढ़ाकर हाथों को अपने ड्रामेटिक गेस्चर के साथ, ड्रामेटिक यानी नाटकीय इशारों के साथ हाथ पैर चला के मुद्राएँ दिखा के और कहेगा, the road was deserted, जो सड़क थी वो सुनसान थी, and I was all alone, और मैं बिल्कुल अकेला था। Suddenly I spotted something that looked like a enormous bushy beast lying sprawled across the road. अचानक मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा सा, इनॉर्मस मतलब बड़ा सा, बुशी बीस्ट, कोई जानवर पड़ा हुआ है और सड़क के बीचों बीच। I was half inclined to turn and go back, तो मेरी थोड़ी सी इच्छा थी कि मैं पलटूँ और वापस जाऊँ। But I was came closer and I saw that it was a fallen tree. लेकिन मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा, मैंने जानने की इच्छा जताई और मैंने देखा कि वहाँ तो एक पेड़ गिरा पड़ा हुआ है, with its branches spread out, और जिसमें भुजाएँ जो उसकी टहनियाँ हैं वो फैली हुई हैं। Mahendra would stretch himself back in the canvas chair and listen to Iswaran's tale uncritically. और महेंद्र जो है उसकी कहानियों को उस कैनवास की चेयर पे बैठ कर सुनता था। The place I came from is famous for timber. तो जो जगह थी जहाँ से वो आया था, ईश्वरन आया था, वो टिम्बर यानी लकड़ी के लिए फेमस था। Iswaran would begin, there is a richly wooden forest all around. क्योंकि उसके आसपास जितना जंगल का इलाका था वो उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लकड़ी मिलती थी। The log are hauled on to the lorries by elephant. क्योंकि जो एलिफेंट्स थे उन पे ढोया जाता था लट्ठों को और वो लॉरी का काम करते थे। They are huge well fed beast, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खाना खाते थे, ऐसे जानवर थे जो काफ़ी अधिक भोजन करते थे। When they turn wild even the most experienced mahout, mahout होता है महावत जो हाथियों को चलाता है। When they turn wild even the most experienced mahout is not capable to control them. और वो बताता है कि उन जंगली जानवरों को इतने एक्सपीरियंस, इतने अनुभवकारी महावत जो हैं वो भी कंट्रोल नहीं कर पाते थे।
आफ्टर this prolong, इस प्रस्ताव के बाद, क्योंकि वो आगे एक हाथी की कहानी सुनाने जा रहा है तो इस वजह से वो ये सब चीज़ें बताता है। One day a tusker escaped from the timber yard. एक दिन की बात है, टस्कर यानी हाथी जो था वो टिम्बर यार्ड से भाग गया। बिगन टू रोम अबाउट, और इधर उधर भटकने लगा। Stamping on bushes, tearing up wild creepers and breaking branches at will. और वो फिर झाड़ियों को दबाने लगा और जो जितनी भी क्रीपर्स थे उनको उखाड़ देता था और मतलब सारी टहनियों को तोड़ देता था। इस तरह से वो नाश विनाश करता, जो भी उसके रास्ते में आ रहा था उसको हटाता चल रहा था। You know sir how an elephant behave when it goes mad. तो आपको पता है सर, जो हाथी है जब वो पागल हो जाता है फिर वो क्या करता है? Iswaran would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump about. और ईश्वरन अपनी ही कही कहानी को इतने एक्साइटमेंट से, इतने उत्साहित होकर सुनाता है और सब कुछ एक्ट करके बताता है। इमुलेशन मतलब होता है नाटकीय तौर पर किसी चीज़ का अनुकरण करना। तो वो ऐसे बताता है जैसे पागल हाथी वो खुद ही है। Elephant reach the outskirt of our town. तो हाथी जो था वो कस्बे के बाहरी हिस्से में पहुंच गया। Breaking the fences down like matchstick. और उसने जो भी बाड़ियाँ लगी थीं उसको तीलियों की तरह तोड़ना शुरू कर दिया। He would continue. It became into the main road and smashed all the stalls selling fruit, mud pots and clothes. और फिर वो मेन सड़क पर आ गया और उसने सब कुछ तहस नहस करना शुरू कर दिया। जो भी फलों की दुकानें लगी थीं, मिट्टी के बर्तन, कपड़े, सबको तबाह करने लगा। People ran helter skelter in panic. और लोग जो थे वो डर से इधर उधर भाग रहे थे। The elephant now enter a school ground where children were playing. अब हाथी जो था वो एक दीवार तोड़कर एक स्कूल ग्राउंड में घुस गया था जहाँ बच्चे खेल रहे थे। All the boys ran into the classrooms and shut the doors tight. सारे लड़कों ने क्लासरूम में भाग के चले गए और उन्होंने दरवाजे को बंद कर लिया। The beast grunted and wandered about. और जो जानवर था, जो हाथी था, वो आवाज़ें निकाल रहा था ज़ोर ज़ोर से और इधर उधर भटक रहा था। Pulling out the football goal post, tearing down the volleyball net, kicking the flattening the drum kept for water and uprooting the shrub. तो वो वहाँ पे जो भी कुछ उसके सामने आ रहा था उसे तबाह कर रहा था, चाहे वो फुटबॉल गोल पोस्ट हो या फिर वॉलीबॉल की नेट हो या फिर वहाँ पे पानी भरा ड्रम हो, वो जो भी सामने आता उसे तबाह कर देता। Meanwhile all the teachers had climbed up to the terrace of the school building. उसी समय जितने भी अध्यापक थे वो छत पर चढ़ गए, जो स्कूल बिल्डिंग की छत होती है वहाँ चढ़ गए। From there they helplessly watched the depredation of the elephant. और वहाँ से वो बेसहारा होते हुए, मतलब बेबस थे, क्या कर सकते थे, वो जानवर था और उससे वो लड़ तो नहीं सकते थे, तो हेल्पलेसली वो वहाँ से उसकी तबाही को देख रहे थे। There was not a soul below the ground. The street were empty as if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared. पूरी की पूरी सड़क खाली हो चुकी थी और ऐसा लग रहा था कि पूरे कस्बे में अचानक कोई भी नहीं है, सबके सब गायब हो गए हैं। तो ये तो हो गया चैप्टर का फर्स्ट पार्ट। आपका सेकंड पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करूंगी। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिए और पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।